हेलो दोस्तों, मेरा नाम आरती है और आरती आत्माराम चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे कुकर में खिला खिला और बहुत ही टेस्टी वेज मटर पुलाव कैसे बनाते हैं। तो इसके कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वेज मटर पुलाव बनाने के लिए हमें लगेंगे सबसे पहले एक कप बासमती चावल, दो तेजपत्ता, इसे मैंने बीच से कट कर लिया है। मसालों में हम लेंगे आठ से दस काली मिर्च, दो बड़ी इलायची, दो स्टिक दालचीनी, एक स्टार फूल और चार से पाँच लौंग। तड़का लगाने के लिए दो बड़े चम्मच घी ले लिया है। वन फोर्थ कप गाजर, वन फोर्थ कप आलू, आठ से दस करी पत्ता, काजू ले लेंगे आधी कटोरी, दो प्याज लंबे कटे हुए, बीन्स वन फोर्थ कप, एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, छोटा चम्मच नींबू, नमक स्वादानुसार, हरी मिर्च भी स्वादानुसार लेंगे और हरी मटर हम लेंगे यहाँ पे थ्री फोर्थ कप। तो सबसे पहले हम चावल को धो लेना है। बासमती चावल आप यहाँ पे कौन से भी कंपनी का ले सकते हैं, लेकिन इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लें। इससे जो ऊपर का स्टार्च है वो निकल जाएगा। अब हम इसे पानी में 15 से 20 मिनट के लिए भिगो के रखेंगे। अब बारी आती है तड़का लगाने की। तो मैंने यहाँ पे एक कुकर ले लिया है, इसमें हम डाल देंगे ये घी और धीमी आंच पे इसे पिघला लेंगे। घी को ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे तेज़पत्ता और खड़े मसाले। धीमी आंच पे ही एक मिनट के लिए मसालों को भून लेना है। इसी में डाल देंगे काजू, इसे भी भून लेंगे एक मिनट के लिए, और करी पत्ता। करी पत्ते को ऊपर से डालने से वो ज़्यादा तड़कता नहीं है, तो इसीलिए हमेशा एक से दो चीज़ें डालने के बाद ही करी पत्ता डालें। डायरेक्टली तेल में डालेंगे तो वो बहुत चटक जाता है, जिसका अपने हाथ को चुरका भी लग सकता है। अदरक लहसुन का पेस्ट हम यहाँ पे आधा ही डालेंगे, आधा हम बाकी बाद में डालने के लिए बचा के रखेंगे। हरी मिर्च स्वादानुसार। प्याज को हम मीडियम आंच पे हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करेंगे। जब ये हल्का गुलाबी हो जाए तब हम इसमें डालेंगे सब्जियां। तो मैंने यहाँ पे आलू, बीन्स, गाजर और फ्रेश मटर यूज़ की है। अगर फ्रेश मटर ना हो तो आप मार्केट की रेडीमेड वाली भी यूज़ कर सकते हैं। सब्जियां भी यहाँ पे आप एक दो स्किप भी कर सकते हैं और ऐड भी कर सकते हैं, जैसे भी आपके पास अवेलेबल हो। लेकिन जितने भी सब्जियां हैं उससे मैंने डबल मटर ली है यहाँ पे। अब दो से तीन मिनट तक इन सब्जियों को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे चावल। चावल का पानी मैंने ऑलरेडी निकाल लिया है, इसे भी हम दो मिनट तक भून लेंगे।
मीडियम आंच पे इसे भी अच्छे से भून लिया है। ज़्यादा बासमती चावल को बिल्कुल भी ना भूने। ज़्यादा भूनने से जो चावल है वो अंदर से कट जाते हैं, यानी कि एक से दो टुकड़े हो जाते हैं उसके। अब जितना हमने चावल लिया था उसके डेढ़ गुना पानी लेना है। जिस कप से भी या ग्लास से आप मेजर करें उसी से पानी ले। तो मैंने इसी कप से मेजर किया था, इसलिए डेढ़ कप इसी से पानी लिया है। पानी को सब्जियों में मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक मैंने यहाँ पे बड़ा चम्मच लिया है। आधा नींबू का रस। नींबू के रस से हमारे जो पुलाव है वो खिला खिला बनता है। और ये हमारा आधा बचा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट। ये कच्चा पेस्ट डालने से पुलाव बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे करके ज़रूर देखें। अब तेज़ आंच पे हम एक उबाल होने देंगे। जब ये अच्छे से उबाल आ जाए, फिर से एक बार मिला लें। इससे जो हमारे सब्जियां हैं वो ऊपर नहीं आती, अच्छे से मिलके रहती हैं पुलाव में। अब ढक्कन ढक के तेज़ आंच पे इसे हम सीटी होने देंगे। तो जल्दी ही इसकी सीटी हो चुकी है और सीटी होते ही तुरंत हम फ्लेम बंद कर देंगे। फ्लेम बंद करने के बाद इसका सीटी जो है उसकी हवा बिल्कुल भी ना निकालें, इसे नेचुरली ठंडा होने दें, क्योंकि अंदर जो चावल है वो कच्चे रहते हैं। और ये थोड़ी देर बाद हमारा कुकर ठंडा हो चुका है। वाह, जैसे कि आप देख ही सकते हैं चावल एकदम खिले खिले पके हैं, लेकिन ध्यान रहे अंदर तक चम्मच गरम गरम चावल में बिल्कुल भी ना डालें। दस मिनट तक छोड़ के इसे सर्व करें। दस मिनट इसी तरह से रखने से चावल एकदम खिले खिले और बहुत ही टेस्टी मिलते हैं। जैसा कि आप देख ही सकते हैं, ये हमारे एकदम खिले खिले मटर पुलाव बनके रेडी हो चुका है। तो आप इसे बना के ज़रूर देखें और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करें। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज का वीडियो देखने के लिए थैंक यू.